इंदोर की तिलक नगर पुलिस ने दो वाहन चोरों को पकड़ने में सफलता हासिल की है आरूप्यू की निशान देही पर अब चक दस दो पहिया वाहन बरामत किये गए हैं तिलक नगर पुलिस को मुखबीर से सुषना मिली थी कि छेतर के ही आईडिय मल्टी के पास दो संधिक दियूवक खड़े हैं जिनके पास चोरी की मोटर साइकल भी है सुषना की तस्दिक करने के बाद पुलिस ने घेराबंदी कर इन्हें पकड़ा जिसमें पुलिस ने दोनों आरूप्यू को गिरफतार किया पिशले कुछ दिनों में वाहन चोरी की वारदातें जो सी काफी बढ़ रही थी तो श्रीमान आईजी महुदे और दी आईजी महुदे के दौरा अभियान चलाने का आदेश दिया गया कि अभियान के तौर पर चोरी की गाड़ी को ढूना जाए और जो फर्यादी हैं उनको गाड़ी सुपर्ट की जाए तो इसी सिलसले में सारे थाने कारवाई कर रहे थे हम लोग भी लगे हुए थे तो सूचना हमें मुब्य द्वारा मिली कि आईडिया मल्टी के पास में तो गाड़ियों को बेचने की बात कर रहे हैं तो तुरंट के तुरंट हमारी टीम जो बीट की टीम थी और हमारी टीम पहुंची और वहां पर जो मौजूद थे दो इन लोग उठाकर हम लेकि आए और पूश्टाज जारी गरी है पूश्टाज में उनसे यह पदा चला कि हां बोलो यह काम करते हैं गाड़ियों को चुलाना और गाड़ियों कवेचना तो उनसे उनसे पूश्टाज कीных हilage हमको उनसे बताए कि इस जगया पर गाड्य का गाड़ियों थे हैं कुल दस ऑगाड़ियां ब्रहांद हुई है जिसमें की प्ल्सर है दो आपाचे हैं दो तो एक्टिवा है एक होंडा शाइन है यह सारी गाड़ियां इसमें जो तीन आरोपी हमने पकड़े हैं उनके नाम समीर पिता साजित कुरेशी अरसलान पिता वली मुहमद और फैजान पिता नवाब खान यह तीन आरोपी हैं जो गाड़ी चोरी करते थे गाड़ियों को हैं बाकि दो गाड़ियां अभी एंट्रेस्ट हैं जिनकी व्येशना जारी है उनको ट्रेस्ट करके उनके जो ओनर्स उनको दी जाएंगी और फिर को फ्रोशिया जाएगा है हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब दरें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूले